Hello kids, good morning, how are you all? I hope you all are fine. Students, in our last class, we revise shapes and back counting. Back counting from 10 to 1. We have revision of shapes in our last class. So we have revision of shapes and back counting in our workbook. Today I am going to teach you revision number 5, which is addition. So please all of you take out your maths workbook. We will do revision in workbook. All of you take out your workbook. And open page number 20. In which you have added addition. We will do revision in workbook. Yes. I have read your first addition. Addition means to add. Addition means to add. Addition means to add plus. In this this reference, we have solved the first example. Here is the number 1 and a 3. Addition means to add plus. The first is 1. We will do 1 line. And then 3. We will do 3 lines. 1,2,3. We will count each line in 1,2,3. How? तो यह 4 हो गया, अब देखो next दिया हुआ है 3 और नीचे 0 है तो पहले हम 3 लाइन बनाएंगे 1, 2, 3 अब 0 है, means nothing, कुछ भी नहीं, तो लाइन फिर count करेंगे 1, 2, 3 तो यहां हम लिखेंगे 3, okay, next है number 8, तो हम 8 लाइन बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 है ना, फिर है 1 तो यह 1 बनाएंगे अब इन सब लाइन को एक साथ count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो यह total लाइन कितने हुई, 9 तो हम यहां पे लिखेंगे number 9 फिर देखो दिया हुआ है 5, क्या हुआ है 5 और 2, 5 और 2 को हम को जोड़ना है ना, तो 5 लाइन बनाएंगे पहले 1, 2, 3, 4, 5 फिर यह दिया हुआ है 2, तो 2 लाइन बनाएंगे 1, 2, अब इनको एक साथ count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इतना हुआ 7, total number 7 तो यह हम लिखेंगे 7 फिर next है देखो 7 और 1 को जोड़ना है 7 लाइन बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और यह है 1 तो 1 देखो आपको लाइन को काटते काटते काउंट करना ता कि कोई भी लाइन बीच से छुटे ना जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इतना हुआ 8 तो यहा हम लिखेंगे नमबर 8 तो 2 एंद 3 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 एक साथ काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 तो यह हम लिखेंगे नमबर 5 अब नीचे भी दिया हुआ है दिखो यह है 3 और यह है 3 तो पहले ट्री लैन बनाएंगे 1, 2, 3 तो अगें ट्री लैन बनाएंगे 1, 2, 3 भी तो एक साथ काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 तो यहां लिखेंगे 6 है ना फिर यह है 3 1 2 3 फिर है यह 2 1 2 1 2 3 4 5 क्या हुआ नंबर 5 फिर 1 & 5 तो 1 बनाएंगे फिर 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 & 6 तो 6 फिर यह दिया हुआ है यह और यह आपका आज का होम वर्क है ओके यहापर हम लिखेंगे होम वर्क ओके यहापको हम उम्मॉग मुझे करके बताना है ठीके ना तो आज हमने किसका रिवीजन किया एडिशन का one डिजिट एडिशन का ओके शिंगल डिजिट का तो आपको यह होमवक करके बताना है और जो जो बच्चे होमवक नहीं कर रहे हैं उनको प्लीज यह वर्क बुक में करना है और फिर मुझसे चग भी करवाना है ओके वाई टेक कियर